नमस्कार दोस्तों, इस सेशन में हम भारत और विश्व की कुछ संस्थाओं के बारे में देखेंगे और उनसे संबंधित कुछ रिपोर्ट को भी देखेंगे जो कि पिछले हफ्ते चर्चा में थे। ये हमारा वीकली करंट अफेयर डिस्कशन का वीकली शेड्यूल और ये हमारा जीएस की लाइव क्लासेस का शेड्यूल। शाम को तीन बजे से पाँच बजे तक स्टेट PCS की क्लासेस चलती हैं और शाम को छः बजे से आठ बजे तक UPSC की लाइव क्लासेस चलती हैं। आइए देख लेते हैं हमारा आज का एजेंडा क्या है। हमारा पहला टॉपिक होगा I2U2, दूसरा है शंघाई सहयोग संगठन, तीसरा टॉपिक होगा वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट जिसको ट्रिपल जी भी कहते हैं, world cities report 2022। इनकी चारों चारों टॉपिक को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू शुरू करते हैं हम आज के अपने पहले टॉपिक पर। हमारा आज का पहला टॉपिक है I2U2। I2U2 I2U2 से क्या मतलब है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। आई टू यानी दो आई हैं इसमें, इंडिया और इजराइल। यू टू दो यू हैं, यूएसए और यूएई। इसमें टोटल चार देश हैं इस संगठन में, इंडिया, इजराइल, यूएसए और यूएई। अब ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि भारत ने I2U2 द्वारा समर्थित फूड पार्क के लिए उपयुक्त भूमि उपलब्ध करवाने का निर्णय लिया है। भारत के अंदर, भारत अपने ही देश में उनके लिए फूड पार्क स्थापित करने के लिए उपलब्ध भूमि करवाएगा। इस सम्मेलन में एक संयुक्त वक्तव्य जारी किया गया है जो कि निजी पूंजी से संबंधित है। इसमें जल, ऊर्जा, परिवहन, स्वास्थ्य, अंतरिक्ष और खाद्य सुरक्षा से संबंधित जो भी विशिष्ट परियोजनाएं होंगी उनके लिए ये निजी पूंजी यानी कि प्राइवेट प्राइवेट पार्टनर पार्टनर्स को भी आमंत्रित करेंगे इनमें इन्वेस्ट करने के लिए। जैसे खाद्य सुरक्षा से संबंधित जो भी परियोजना होगी या परिवहन से संबंधित परियोजना होगी, अंतरिक्ष से संबंधित परियोजना होगी, उनमें वो निजी पूंजी वालों को भी आमंत्रित करेंगे, यानी इसमें प्राइवेट प्लेयर्स भी भाग लेंगे। इन परियोजनाओं का समग्र स्थिरता प्रदान करने के लिए यूएसए और इजराइल के निजी क्षेत्रकों को, जो वहाँ के प्राइवेट कंपनियाँ होंगी, उनकी विशेषज्ञता और अभिनव सुझाव के साथ आमंत्रित किया जाएगा। यूएसए और इजराइल ये टेक्निकल एडवांस कंट्री हैं, तो वहाँ के जो प्राइवेट कंपनी से जो विशेषज्ञ लोग होंगे वो जल, ऊर्जा, परिवहन, अंतरिक्ष आदि से संबंधित जो भी परियोजनाएं होंगी उन पे वो अपना अपनी विशेषज्ञता को दिखा सकेंगे या अपना योगदान देंगे। ये निवेश फसल उत्पादकता को अधिकतम करने में मदद करेंगे। फसल उत्पादकता इससे बढ़ती बढ़ेगी और फसल उत्पादकता बढ़ने से खाद्य असुरक्षा कम करने में मदद मिलेगी। खाद्य असुरक्षा सबसे ज़्यादा किधर है? मध्य पूर्व और दक्षिण एशिया में खाद्य असुरक्षा सबसे ज़्यादा है, तो वहीं मध्य पूर्व और दक्षिण एशिया में खाद्य असुरक्षा को कम करने में मदद मिलेगी। I2U2 द्वारा समर्थित जो फूड पार्क है फूड पार्क है।
इसको जब हम टेक्निकल एडवांस कंट्री से सहायता लेंगे तब खाद्य असुरक्षा को कम करने में हमको मदद मिल सकती है। इस फूड पार्क का उद्देश्य ही है कि खाद्य अपशिष्ट और खाद्य के खराब होने को कम से कम करना, जितना कम हो सके उतना भोजन से उपलब्ध हुआ अपशिष्ट और उसको खराब होने से बचाने के लिए ये टेक्नोलॉजी की सहायता लेंगे। आप इसमें ये ध्यान रखिए, ये पहला सम्मेलन है जो कि 14 जुलाई 2022 को हुआ था। इसके पहले ये सम्मेलन नहीं हुआ था और इसको होस्ट इजराइल ने किया है। ये पहली बार आयोजित किया गया है I2U2। हमारा आज का दूसरा टॉपिक है शंघाई सहयोग संगठन। शंघाई सहयोग संगठन यह एक अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। शंघाई सहयोग संगठन अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। अंतर सरकारी का मतलब होता है सरकारों के मध्य। अब ये अंतर्राष्ट्रीय है तो इसमें कई देश शामिल होंगे। अब जैसे अगर अंतर सरकारी का मतलब आप समझ सकते हैं, जैसे दो या दो से अधिक राष्ट्र, दो या दो से अधिक राष्ट्र जब उसमें शामिल होंगे तब उसको अंतर सरकारी कहते हैं। जैसे दो गवर्नमेंट, जैसे भारत और चीन, ये किसी भी समझौते पे जब हस्ताक्षर करते हैं तो इसको अंतर्राष्ट्रीय सॉरी अंतर सरकारी समझौता कहते हैं। यह राजनीतिक, आर्थिक व सुरक्षा संगठन है। यह राजनीतिक, आर्थिक व सुरक्षात्मक संगठन है जिसका उद्देश्य संबंधित क्षेत्र में शांति, स्थिरता व सुरक्षा को बनाए रखना है। शंघाई के बारे में देख लेते हैं। इसकी स्थापना 2001 में की गई, 15 जुलाई 2001 को शंघाई शहर में इसकी स्थापना की गई और इसका मुख्यालय बीजिंग बीजिंग में है। चीन की राजधानी बीजिंग में एससीओ शंघाई सहयोग संगठन का मुख्यालय बीजिंग में है और इसकी आधिकारिक भाषा रूसी है और चाइनीज, चाइनीज में मैंडरिन भाषा चलती है। तो चीन की भाषा और रूस की भा, रूसी भाषा शंघाई सहयोग संगठन की आधिकारिक भाषा है। आइए देखते हैं इसके सदस्य देश कौन कौन से हैं। इसमें टोटल आठ सदस्य देश हैं। आठ सदस्य देश हैं। कौन कौन से? आप यहाँ से शुरू करिए भारत से। भारत, चाइना, चाइना के बाद आप पहुँचेंगे ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, रसिया, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। अब इसमें जो आपको येलो, लगभग येलो मार्क में है जो भी कंट्री, ये क्या है? इन, ये अभी पर्यवेक्षक के रूप में है। मंगोलिया, अफगानिस्तान, ईरान और बेलारूस ये पर्यवेक्षक के रूप में है। लेकिन अभी बेलारूस और बेलारूस और ईरान को अभी एससीओ में शामिल करने की बात चल रही है। अब यहाँ पे ये याद रखिएगा, भारत और पाकिस्तान को 2017 में शामिल किया गया था। इससे पहले ये एससीओ में शामिल नहीं थे। 2017 में भारत और पाकिस्तान को एक साथ शामिल किया गया था।
एससीओ के लक्ष्य क्या क्या हैं ये देख लेते हैं। परस्पर विश्वास और सद्भाव को बढ़ाना, ये इसका मुख्य लक्ष्य है। राजनीतिक, आर्थिक अनुसंधान, प्रौद्योगिकी तथा संस्कृति में प्रभावी सहयोग को बढ़ाना। जो भी इसके देश हैं, अभी टोटल आठ देश हैं, सितंबर के बाद इसमें दस देश हो जाएंगे। तो अभी जो आठ देश हैं उनके बीच में राजनीतिक, आर्थिक, अनुसंधान, प्रौद्योगिकी, सांस्कृतिक में इनमें आपसी समझौता करना, इनको बढ़ाने के लिए और क्या-क्या किया जा सकता है, ये इनका लक्ष्य है। और शांति, सुरक्षा और स्थिरता बनाए रखना, इस रीजन में जो भी सदस्य देश हैं ये इस रीजन में शांति, सुरक्षा और स्थिरता बनाए रखने में सहयोग करें। अब इसमें इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि बेलारूस और ईरान को एससीओ की सदस्यता के लिए आमंत्रित किया गया है। बेलारूस और ईरान, बेलारूस ने तो अप्लाई भी कर दिया है और भारत 2030 में एससीओ की मेज़बानी करेगा। और भारत का एक शहर है वाराणसी, जो कि प्रधानमंत्री का संसदीय क्षेत्र है, उसे एससीओ क्षेत्र की, यानी कि जितने भी ये आठ देश हैं अभी फ़िलहाल, उस क्षेत्र की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में चुना गया है वाराणसी को, ये याद रखिएगा। आइए हम, हम अपने चलते हैं आज के तीसरे टॉपिक पे, जो कि है वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट। इसे थ्री जी रिपोर्ट भी कहते हैं। थ्री जी मतलब global gender gap report, global gender gap report, इसे थ्री जी रिपोर्ट भी कहते हैं। वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2022 के बारे में देख रहे हैं। इसे जारी कर, किया जाता है विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसे जारी करता है हर साल, और यह 2006 से लगातार हर साल जारी करता आ रहा है। वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है और यह 2006 से जारी कर रहा है। अब ये जो रिपोर्ट बनाता है वह चार प्रमुख आयाम को देखकर ही रिपोर्ट बनाता है। वह देखता है कि संबंधित राष्ट्र में उसमें राजनीति, महिलाओं का राजनीतिक सशक्तिकरण कैसा है, लैंगिक आधार पे सशक्तिकरण कैसा है राजनीति में, राजनीति में महिलाओं की भागीदारी क्या है, ये सारे आयामों पे चर्चा की जाती है। आर्थिक भागीदारी और अवसर, महिलाओं को आर्थिक यानी कि उनको जॉब करने की आज़ादी है या नहीं है, ये देखा जाएगा। उनमें महिलाओं में, जैसे भारत में, जैसे भारत को एग्जांपल ले लेते हैं, भारत का टोटल जीडीपी टू मान लेते हैं two point nine trillion dollar है, या कि थ्री ट्रिलियन, ट्रिलियन डॉलर मान लेते हैं, तो उसमें महिलाओं की भागीदारी कितनी है ये देखा जाएगा। ये इसका दूसरा पॉइंट हुआ। शिक्षा प्राप्ति, क्या महिलाओं को शिक्षा की प्राप्ति के समान अवसर हैं या नहीं। यहाँ पे लड़कियों को, भारत में तो अधिकतर लड़कियों को पहले तो नहीं भेजा जाता था स्कूलों में, अब लोग सुधर रहे हैं धीरे धीरे। और चौथा पॉइंट है स्वास्थ्य एवं उत्तरजीविता, महिलाओं के स्वास्थ्य के लिए गवर्नमेंट क्या एक्शन लेती है, उनके लिए कोई स्पेशल प्रोविज़न ला रही है या नहीं, कोई योजनाएं चलाती है महिलाओं के लिए, ये देखा जा रहा है।
ये प्रमुख चार आयाम के को देखकर ही वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट तैयार की जाती है। अब यहाँ पे आपको बता दूं, इस रिपोर्ट में टोटल 146 देश ही शामिल किए गए हैं इस बार। पिछली बार 156 शामिल किए गए थे 2021 में, लेकिन 2022 में 146 देश ही शामिल किए गए हैं। अब इन चारों सूचकांकों के आधार पर और समग्र सूचकांक के आधार पर जीरो से एक के बीच में अंक प्रदान किए जाते हैं। अब ये समग्र सूचकांक क्या है? ये जो चार सूचकांक हैं इनका एवरेज निकाला जाता है, चारों का एवरेज निकाला जाएगा, उन्हें ही समग्र सूचकांक कहते कहेंगे। फिर चारों और एवरेज को आधार मानकर जीरो से एक के बीच में उन्हें रैंकिंग, उन्हें अंक प्रदान किए जाएंगे। अब जीरो अंक जिसे मिला उसका मतलब वहाँ पे पूर्ण लैंगिक असमानता है। इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं अभी अफगानिस्तान को। और जिसे एक रैंक मिला है वहाँ पे पूर्ण लैंगिक समानता है। यहाँ पे आपको ये बता दूं कि अभी तक कोई भी देश नहीं है जिसे एक नंबर प्राप्त हुआ हो। जीरो से एक नंबर फुल अंक अभी किसी ने प्राप्त नहीं किए हैं। इसका रिपोर्ट का निष्कर्ष आप देख सकते हैं, अभी तक किसी भी देश ने एक अंक हासिल नहीं किया। एक अंक हासिल ना करने का मतलब किसी भी देश में अभी पूर्ण रूप से लैंगिक समानता प्राप्त की नहीं की जा सकी है। और मौजूदा जो प्रगति है हमारी, जो लैंगिक समानता को प्राप्त करने की जो दर है वह इतनी कम है कि अभी लैंगिक समानता प्राप्त करने में हमें लगभग 132 साल लग जाएंगे। जिस गति से हम लोग अभी कार्य कर रहे हैं पूर्ण लैंगिक समानता को प्राप्त करने के लिए, तो हमें उस गति से कार्य करने में 132 साल लग जाएंगे। अब देखते हैं इस रिपोर्ट में भारत की स्थिति क्या है। भारत की स्थिति दयनीय है, चिंताजनक है। अब इसमें देखते हैं, एक जो आपको बताया था चौथा एक उप सूचकांक था स्वास्थ्य और उत्तरजीविता। तो महिलाओं के स्वास्थ्य और उत्तरजीविता के दृष्टि से इस रिपोर्ट के अनुसार भारत सरकार बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है। क्यों? क्योंकि विश्व में भारत सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला देश है। इसकी रैंकिंग 146वीं है। स्वास्थ्य और उत्तरजीविता में इसकी रैंकिंग 146वीं है, एक सौ छियालीस देशों में। महिलाओं के राजनीतिक सशक्तिकरण में गिरावट हुई है भारत में। अब हालांकि ये लग नहीं रहा है कि गिरावट हुई है, क्योंकि जितने भी म्यूनसिपालिटी वगैरह के चुनाव हो रहे हैं या कि नेशनल लेवल के भी जो चुनाव होते हैं उसमें महिलाओं की भागीदारी लगातार बढ़ रही है पहले की अपेक्षा। और पड़ोसियों की रैंकिंग भारत से भारत से बेहतर है। पड़ोसी यानी कि जो भारत भूटान ये हैं, तो आप ये देख सकते हैं भारत की ओवरऑल रैंकिंग 135 है। आप इसको 146 से कंफ्यूज मत करिएगा। क्यों? क्योंकि ये जो 146 है ये स्वास्थ्य और उत्तरजीविता, ये जो चौथा उप सूचकांक है उसके आधार पर 146 दिया गया है। लेकिन जो ओवरऑल सभी को जब कैलकुलेट किया गया तो भारत की रैंकिंग 135 दी गई है, 146 नहीं, ये ध्यान रखिएगा। भूटान को 126वां स्थान, मालदीव को 117, श्रीलंका 110, नेपाल 96, बांग्लादेश 71। जो भी रिपोर्ट आ रही है आप देखेंगे बांग्लादेश हमेशा उस रिपोर्ट में आगे ही रहता है। अब ये पता नहीं किस लिहाज से आगे रहता है। यहाँ पे जनसंख्या घनत्व भी घनत्व भी अधिक है, जीडीपी भी उतनी ज़्यादा नहीं है कि इतनी ज़्यादा जीडीपी है कि चलो वहाँ पे लोगों का रहन सहन स्तर इतना ज़्यादा अच्छा है। वहाँ से लोग पलायन करके भारत में आ रहे हैं अलग से, वहाँ पे धार्मिक शोषण भी हो रहा है। फिर भी बांग्लादेश हर रैंकिंग में भारत या उसके पड़ोसियों में बांग्लादेश ही सबसे आगे निकलता है। अब ये जो भी रीजन हो ये बांग्लादेश जाने और ये रिपोर्ट बनाने वाले जाने। हमारा आज का अगला टॉपिक है world cities report 2022। इसे जारी करता है यूएन हैबिटाट, संयुक्त राष्ट्र मानव अधिवास कार्यक्रम। यह यूनाइटेड नेशन का ही एक विभाग है, संयुक्त राष्ट्र मानव अधिवास कार्यक्रम, जो कि world cities report जारी करता है। अब यह रिपोर्ट वहाँ की अवस्थिति को देख के जारी किया जाता है कि वहाँ रहने योग्य क्या दशाएं हैं, क्या दिक्कत है वहाँ पे लोगों को, ये सब देख के जारी किया जाता है। और यह रिपोर्ट मौजूदा चुनौतियों और अवसरों के आधार पर शहरों के भविष्य पर अंतर्दृष्टि प्रदान करता है, ये वही बात बोल रहा है। इसका निष्कर्ष क्या है कि 2050 तक अड़सठ परसेंट लोग शहरों में निवास करने लगेंगे 2050 तक, जबकि 2021 में सिर्फ छप्पन परसेंट लोग शहरों में रह रहे थे। और भारत की शहरी आबादी 2035 तक लगभग साढ़े सड़सठ करोड़ हो जाएगी, जो कि 2020 में 48 करोड़ के लगभग थी। और इसमें चीन की जो चीन का जो आंकड़ा दिया गया है, चीन 2035 तक चीन की लगभग 101 करोड़ आबादी शहरों में रहने लगेगी। तो चीन यहाँ भी हमसे आगे रहेगा। चीन की सबसे ज़्यादा शहरी आबादी शहरों में रहेगी, 101 करोड़ लोग। हमारे पास आज इतने ही टॉपिक थे, बहुत ज़्यादा तो इनको इम्पोर्टेंस नहीं दे सकते, लेकिन हाँ जो भी जो भी रिपोर्ट आई है आप उसमें भारत की रैंकिंग देख सकते हैं, भारत की रैंकिंग क्या है। इतने यह वीडियो यहीं तक था। Thank you for watching.